Hi friends, welcome to my channel Raman Indian. दोस्तों, आज मैं आपके सामने रूबरू हो रहा हूँ एक update को लेकर जो ऑल ओवर इंडिया के waiting list हैं और ख़ासकर nwr के, जहाँ से रेलवे बोर्ड को जीरो डिमांड भेजा गया था, यानी कि दिल्ली में जीरो डिमांड भेजा गया था। उसी से update एक video मैं आज बना रहा हूँ। दोस्तों, इतिहास हमेशा इस बात का गवाह देता है और गवाह रहा है कि जब भी कोई किसी मुहिम को शुरू करता है, जब भी कोई किसी protest को चालू करता है या कोई भी ऐसे काम जो सार्वजनिक हितों के लिए हो, सबके हितों के लिए हो, तो कुछ-कुछ ऐसे बंदे होते हैं, कुछ-कुछ ऐसे लोग होते हैं जो उसे वो काम करने से उनका पैर नीचे की तरफ खींचते हैं, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं बात कर रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा कि 20 सितंबर को दिल्ली में जो protest हुए, जो protest होने वाले थे, तो जो हमारे ग्रुप के एक्टिव मेंबर हैं उनमें मैं सबसे पहला नाम शंकर चौधरी का लेना चाहूँगा। वो मेरे बड़े भाई जैसे हैं, मैं उनसे हमेशा कांटेक्ट में रहता हूँ और उनके द्वारा मुझे सारी update पता चलता रहता है। उनकी मैं रिस्पेक्ट भी करता हूँ। तो उनके द्वारा सारा बात पता चला और ग्रुप में भी सब कुछ देखा जा रहा है कि उनके कार्यों को 90% लड़के सराहना करते हैं, उनके कार्यों को सम्मान देते हैं, लेकिन कुछ-कुछ बच्चे ऐसे हैं जो उनका पैर खींचने में लगे हुए हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हम और आप अपने अपने घरों में बैठे हुए हैं, हम और आप अपना अपना काम कर रहे हैं, फैमिली के लिए, चाहे अपने पेट के लिए, किसी चीज़ के लिए भी। लेकिन वो बंदा अकेला दिल्ली जयपुर दिल्ली जयपुर कर रहा है और उनके साथ साथ कुछ साथी भी हैं जो उनका साथ दे रहे हैं। तो अगर हम उनके साथ नहीं हो सकते हैं तो कृपया उनका टांग भी खींचने की कोशिश न करें, अपनी वाणी को मधुर रखें। चलिए, ये तो हो गई एक बात। इस बात पे सभी बुद्धिजीवी लोग ही हैं, सभी कोई विचार करेंगे ही। मैं एक बात आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि 20 सितंबर को जो दिल्ली में जो कुछ हुआ और 20 सितंबर से लेके अभी नवंबर चल रही है, अब तक रेलवे अधिकारी को और रेल मिनिस्ट्री में और रेल भवन में सारे जगहों पर इन लोगों के द्वारा एक दबाव बनाया गया, अपना रिक्वेस्ट लगाया गया, एप्लीकेशन लगाया गया, ज्ञापन सौंपा गया और हर एक जगह से गुड न्यूज़ ही निकल कर आ रही है। कुछ कुछ परसेंटेज कुछ बातें हैं जो आप लोगों को मैं आगे बताऊंगा।
तो भाइयों, आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती है, सभी से रिक्वेस्ट है कि जो हमारा पैनल का वैलिडिटी 31 दिसंबर तक था, अब वो आगे बढ़ेगा या कि ना बढ़ेगा वो तो एक आगे सोचेंगे क्या होगा क्या नहीं होगा रेलवे अधिकारी के द्वारा। लेकिन आज 12 नवंबर है, 14 नवंबर को nwr में एक protest होने जा रहा है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इस बीच में जितने भी कार्यशैली दिल्ली में एक्टिव मेंबर के द्वारा हुए हैं, उन सभी का असर देखने को मिलेगा कि nwr में बड़े-बड़े रेलवे के अधिकारी और 9 से 10 सांसद, एमएलए, ये सभी मीटिंग में आ रहे हैं, जैसा कि सूत्रों से पता चला है। अगर उस मीटिंग के दौरान अगर हम सभी बाहर में शांति माहौल में अपनी बातों को रखेंगे, protest में शामिल होंगे, तो उन पर एक दबाव भी बनेगा कि इतने बच्चे को आखिर प्रॉब्लम क्यों हो रही है, तो जिनसे हमारे कार्यों में और ज़्यादा फर्क पड़ेगा और ज़्यादा हमारा कार्य निखरेगा। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि 14 तारीख को जो जयपुर में आप लोगों को उनका एड्रेस सेंड कर दिया जाएगा कि कहाँ पे होने वाला है protest, तो आप सभी से निवेदन है कि आप लोग वहाँ अवश्य पहुँचे। इससे हम सभी को फ़ायदा है। इस बार आर या पार की लड़ाई है, बहुत अच्छा गुड न्यूज़ सभी से मिल, मिल रहा है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि दिल्ली में एक अभी कुछ दिन पहले ग्रुप में एक फ़ोटो वायरल हुआ था जिसमें शंकर भाई और एक गर्ल्स है, एक लड़की है। तो जब भाई लड़की अपने घर छोड़ को छोड़कर इस मुहिम में शामिल होने के लिए आ सकती है, तो हम और आप घर में क्यों बैठे? हमारा और आपका भी फर्ज बनता है कि इस लड़ाई में शामिल हो। आखिर ये सब की लड़ाई है। इस video को जितने भी देख रहे हैं मेरे साथी, 14 तारीख को, 14 नवंबर को इस protest में शामिल जरूर होइए, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए, ताकि इस बार हमारा waiting 100% क्लियर हो ही जाए। और केवल nwr की बात नहीं है, ऑल ओवर इंडिया के जितने भी waiting list के कैंडिडेट हैं, उन सभी से मैं आग्रह करता हूं कि ये आपकी भी लड़ाई है, आप भी इस मुहिम में शामिल होइए। क्या बिहार क्या राजस्थान, हम सभी इंडियन तो हैं, इसलिए बिहार हो, असम हो, राजस्थान हो, इसके लिए हमें नहीं लड़ना है आपस में। हम सभी एक होकर इस लड़ाई में शामिल हो। राज्य बाद में आता है, स्टेट बाद में आता है, लेकिन कंट्री सबसे पहले आता है। इसलिए हम सभी एक इंडियन हैं और ये इंडियन लेवल की लड़ाई है, इसमें हम सभी को भाग लेना है। मैं आपका भाई Raman, आप सभी से एक बार पुनः निवेदन करता हूँ कि किसी की आप जब किसी की कार्यों को जब सराहना नहीं कर सकते हैं तो उनको कार्यों में आप कोई उनको बाधा भी ना पहुँचाए, कुछ ऐसा बात न बोल दे जो उनको कष्ट हो। जो भी काम हो रहा है उससे हमें उस काम में बाधा हो सकती है, इसीलिए किसी का पैर नहीं खींचना है, एक दूसरे का हाथ पकड़ के आगे चलना है। तो मिलते हैं चौदह तारीख को एन डब्ल्यू आर में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।